अगर आपको लगता है कि किसी website को रैंक करना सबसे टफ चीज़ है तो उससे बात करके देखिए जिसे इंडेक्सिंग में इश्यूज आ रहे हैं। जी हाँ, जब website इंडेक्स ही नहीं होगी तो रैंक कैसे होगी? Now indexing क्यों नहीं होती है, इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं और इन बहुत सारे रीजंस के बहुत सारे solution भी हो सकते हैं। इसलिए आज के video में हम बात करेंगे सिर्फ इंडेक्सिंग की प्रॉब्लम्स और उनके solution के साथ साथ ये भी देखेंगे कि इंडेक्सिंग का मतलब आखिर क्या होता है, ताकि आप इस इशू को जड़ से समझ सकें। Hello everyone, I am Amit Tiwari from Tiwari dot net और आज हम बात कर रहे हैं Google सर्च इंजन पर आने वाले indexing issues और उनके solution के बारे में। इंडेक्सिंग यानी कि इंडेक्स बनाना, और इंडेक्स का मतलब होता है लिस्ट बनाना। जस्ट इमेजिन कि आप एक बच्चे से दो का पहाड़ा सुनना चाहते हैं, इंग्लिश मीडियम वालों के लिए टू का टेबल, दो एकम दो, दो दूनी चार। बट इससे पहले कि आप उस बच्चे से दो का पहाड़ा सुन पाएं, आपको कुछ काम करने होंगे इसी सीक्वेंस में। नंबर एक, किसी को उस बच्चे को दो का पहाड़ा लिख के देना पड़ेगा ऑब्वियसली। नंबर दो, बच्चे को पहाड़ा पहले पढ़ना होगा। नंबर तीन, बच्चे को पहाड़ा याद करना पड़ेगा। और फिर नंबर चार, किसी को बच्चे से पहाड़ा पूछना पड़ेगा, तभी बच्चा सुना पाएगा, राइट? तो अगर किसी ने बच्चे को लिख के पहाड़ा नहीं दिया तो बच्चा याद भी नहीं कर पाएगा, बता भी नहीं पाएगा, राइट? यहां तक क्लियर है ना? जस्ट इमेजिन कि अगर आपने बच्चे को जो पहाड़ा लिख के दिया है वो गलत है, तो सपोज आपने किसी और लैंग्वेज में लिख दिया है जो बच्चा पढ़ ही नहीं सकता है, तो क्या होगा? बच्चा याद नहीं कर पाएगा और सुना भी नहीं पाएगा, ठीक है ना? नाउ एक और प्रॉब्लम हो सकती है कि आपने पहाड़ा लिख के सही लैंग्वेज में दे दिया, लेकिन वो दो का नहीं है, एक का है, तो बच्चा अगेन एक का पहाड़ा याद करेगा और एक का ही सुनाएगा, दो का नहीं सुना पाएगा। एकदम सिंपल है यहां तक, राइट? नाउ इन्हीं चार स्टेप्स को हम Google के हिसाब से चेंज कर देते हैं। पॉइंट नंबर वन होगा website को बनाना, पॉइंट नंबर दो है क्रॉलिंग, पॉइंट नंबर दो का फर्स्ट पार्ट है क्रॉलिंग में इश्यूज का होना, और पॉइंट नंबर दो का सेकंड पार्ट है रिपीटेड कंटेंट का होना, पॉइंट नंबर तीन है इंडेक्सिंग, और पॉइंट नंबर चार है सर्च करना और search results को देखना। सो search results में आने के लिए क्रॉलिंग होना और क्रॉलिंग के बाद इंडेक्सिंग होना जरूरी है। अगर क्रॉलिंग में कहीं कोई इशू होगा तो इंडेक्सिंग नहीं होगी और website search results में नहीं आएगी। अगर कंटेंट पहले भी कहीं कई बार Google को मिल चुका है तो उसके पास वो ऑलरेडी indexed है, तो भी आपके पेज की इंडेक्सिंग नहीं होगी और search results में आपका पेज नहीं आएगा। क्लियर? दो एक कम दो, दो दूनी चार, छोटी छोटी बातों में बढ़ गया संसार। ये गाना लिखने वाले को पता था कि फ्यूचर में लोग सोशल मीडिया पर छोटी छोटी बातों के बारे में लड़ रहे होंगे। सो, इस एग्जाम्पल से इंडेक्सिंग का क्या क्या इशू निकल के आता है। Google को website का ना मिलना यानी कि क्रॉलिंग issues, Google को website का ना समझ में आना यानी कि रेंडरिंग issues, और Google को डुप्लीकेट या लो क्वालिटी कंटेंट का मिलना। इन तीनों में कोई भी एक या एक से ज्यादा इश्यूज मिलने पर Google आपके पेजेस या पूरी website को इंडेक्स करने से मना कर सकता है। क्लियर?
नाउ ये थी थ्योरी यहाँ तक। अब देखते हैं कि कुछ कॉमन इश्यूज क्या होते हैं इंडेक्सिंग से जुड़े हुए और उसको ठीक करने के लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं। नंबर एक है crawled currently not indexed. Now इस इशू को ध्यान से देखना जरूरी है आपके लिए। अगर आपके किसी पेज पर यूआरएल इंस्पेक्शन टूल को यूज करने पर यह मैसेज आता है तो इसका मतलब है कि Google ने आपका पेज क्रॉल कर लिया है, पढ़ लिया है और Google के सिस्टम के मुताबिक आपके पेज का कंटेंट ऐसा नहीं है कि उसे इंडेक्स किया जाए, इसलिए इंडेक्स नहीं किया है। इस मैसेज के मिलने के बाद आपके री इंडेक्सिंग की रिक्वेस्ट या कोई भी ट्रिक यूज करने पर कोई भी रिजल्ट नहीं मिलेगा, क्योंकि आप ट्रिक से Google को कन्विंस नहीं कर सकते हैं। Google के सिस्टम्स को लगता है कि आपके पेज का कंटेंट इंडेक्सिंग के लायक नहीं है। इसके भी कई सारे रीजन हो सकते हैं, लाइक मे बी आपका कंटेंट थिन है, उसमें वैल्यू नहीं है, या फिर वो मिसलीडिंग है, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज टाइप कंटेंट है। जैसे अगर कोई पोस्ट लिखता है कि भाई वैक्सीन लगवाने से कोरोना का और भी भयानक म्यूटेंट आ जाएगा, कोई और नया वेरिएंट आ जाएगा, तो इसके लिए वैक्सीन मत लगवाओ, इस टाइप के कंटेंट को Google ऑब्वियसली इंडेक्स नहीं करना चाहेगा। मिसलीडिंग कंटेंट तब भी माना जाता है जब आप गलत टाइटल और डिस्क्रिप्शन देते हैं। अगर आपके पेज पर यूजर को जिस क्वेश्चन, जिस सर्च के लिए अट्रैक्ट किया जा रहा है उसका आंसर करने की जगह कोई और ही बात चल रही है, तो ऐसे पेजेस को भी मिसलीडिंग माना जाता है और आपका पेज इंडेक्स नहीं कर सकता है Google. या फिर अगर आपका कंटेंट हैवीली बायस्ड है, बायस्ड मतलब किसी एक साइड से ज़्यादा अटैच्ड होना। नाउ ऐसा नहीं है कि आपको हमेशा पॉपुलर साइट पर ही बात करनी चाहिए, बट अगर आप कुछ अलग हटकर अपनी बात रख रहे हैं तो आपको अपनी बात को सपोर्ट करने के लिए कुछ भरोसेमंद सोर्सेज के लिंक भी देने चाहिए। कुछ ऐसी वेबसाइट्स को पेज पर लिंक दीजिए जो जानी मानी हो और आपके व्यूज को सपोर्ट करती हो, या फिर पहले से क्रेडिबल वेबसाइट से अपने उस पेज के लिए लिंक लीजिए। सारा मसला भरोसा जीतने का है। अगर आपका पेज किसी सोर्स से कंटेंट को स्क्रैप करके पोस्ट कर रहा है और फिर आपको ये एरर मिल रही है तो आपको हैरान नहीं होना चाहिए, क्योंकि कई हजार वेबसाइट्स ऐसा ही कर रही होंगी और एक ही कंटेंट की एक हज़ार कॉपी रख के Google क्या कर लेगा। सो, इस एरर के लिए आपको अपने कंटेंट पर ध्यान देना चाहिए। कंटेंट को सही करिए। अगर कंटेंट डिस्प्यूटेड है, ऐसा कुछ है जो कंट्रोवर्शियल हो सकता है, तो Google को आउटबाउंड लिंक्स और इनबाउंड लिंक्स के जरिए भरोसा दिलाइए एंड इशू सॉल्व हो जाएगा। नंबर दो, discovered currently not indexed. ये almost crawled currently not index जैसा लगता है बट है नहीं। इस एरर मैसेज का मतलब है कि Google को इस पेज के बारे में पता चल गया है, लेकिन Google उसे या तो क्रॉल नहीं कर सकता है या करना नहीं चाहता है। दूल्हे की सालियों वाले नखरे हैं Google के, बट यहाँ जूते देने से काम नहीं चलेगा। देखिए यहाँ मैंने दो बातें कही, या तो Google क्रॉल नहीं कर सकता है या नहीं करना चाहता है। क्रॉल नहीं कर सकता है का मतलब है कि क्रॉल बजट में इशू आ रहा है। Google हर वेबसाइट को उसके साइज के हिसाब से, उसकी इंपॉर्टेंस के हिसाब से एक कोटा देता है जितने टाइम तक Google बॉट उसे क्रॉल करेगा। अगर आपकी वेबसाइट इस फिक्स टाइम से ज्यादा टाइम लेती है क्रॉल करने में, तो Google इस टाइम लिमिट के बाद जितने भी पेजेस बचेंगे उनको क्रॉल नहीं करेगा। As simple as that. और आपका पेज इंडेक्स भी नहीं हो पाएगा। क्रॉल बजट का ये इशू नौ दस हजार से ज्यादा पेजेस वाली वेबसाइट में ही होता है। उससे छोटी वेबसाइट्स को क्रॉल बजट के बारे में चिंता करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। जिन वेबसाइट में दस हजार से ज्यादा पेजेस हैं उन्हें चेक करना चाहिए कि आप कहीं पुराने आउटडेटेड पेजेस, टैग्स या यूजलेस कैटेगरीज सर्च पेजेस वगैरह को इंडेक्स तो नहीं कर रहे हैं और उस पर अपना क्रॉल बजट बर्बाद तो नहीं कर रहे हैं और उसके अकॉर्डिंग solution ढूंढना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली अभी तक क्रॉल बजट के ऊपर हमने कोई वीडियो नहीं किया है, मे बी इन फ्यूचर इसे कवर करें। दस हज़ार पेजेस से छोटी website में इस इशू के आने का मतलब है कि Google आपके उस पेज को क्रॉल नहीं करना चाहता है। इसका मतलब है कि Google को ऐसा लगता है कि ये पेज तो फालतू है, इस पर क्यों टाइम वेस्ट किया जाए। और इसका solution है Google को अपने पेज की इंपॉर्टेंस समझाना। कैसे? सबसे पहले तो इंटरनल लिंक्स को यूज करिए। आपके जो पेज पहले से इंडेक्स हो चुके हैं उनसे इस नए पेज को लिंक दीजिए। रेलेवेंट एंकर टेक्स्ट से जब आप इस नए पेज को लिंक करेंगे तो Google को हिंट मिलेगा कि इस पेज को भी क्रॉल करना चाहिए। इस नए नए पेज पर पुराने पेजेस से रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन है और उसे क्रॉल करना चाहिए। और इंटरनल लिंक्स के अलावा अगर आप एक्सटर्नल website से कुछ लिंक्स इस नए पेज के लिए आप क्रिएट करते हैं, जनरेट करते हैं, लेते हैं, अर्न करते हैं, तो आपके इस पेज के इंडेक्स होने के चांसेस और बढ़ जाते हैं। नंबर तीन, ऑर्फन पेजेस। छोटी छोटी चीज़ें हमेशा ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं। मैनेज सीएमएस के दौर में हम कॉन्फिडेंट रहते हैं कि हर पेज ऑटोमेटिकली साइट मैप में ऐड हो चुका है, बट कई बार कई सारे कंप्यूटर सिस्टम्स और सॉफ्टवेयर्स और सिस्टम्स की तरह सीएमएस भी मिस्टेक कर देता है। अगर आपका पेज साइट मैप में नहीं है और उसे किसी और पेज से भी इंटरनल लिंक नहीं मिली हुई है तो ऐसे पेजेस को Google नहीं देख पाएगा और जो दिखता नहीं है वो बिकता भी नहीं है और इंडेक्स भी नहीं होता है। सो, अगर आपका कोई पेज इंडेक्स नहीं हुआ है तो ज़रा एक बार साइट मैप में झांक कर देखिए कि वो साइट मैप में एडेड है भी या नहीं है। अगर नहीं है तो सिंपल solution है, उसे आप साइट मैप में जोड़िए। नंबर चार, फाइव हंड्रेड इशूज यानी कि सर्वर एरर। फाइव डबल एक्स का मतलब है कि 500 से लेके 599 तक जो भी एरर कोड आपको सर्च कंसोल में मिलता है वो सब सर्वर एरर होंगी। इसका मतलब है कि Google ने जब आपके पेजेस को, आपकी website को क्रॉल करने की, पढ़ने की कोशिश की, तब वो पेज डाउनलोड नहीं हुए, वो पेज ओपन नहीं हुए। इसका solution भी आपके होस्टिंग प्रोवाइडर के पास होगा, उनसे बात करके बताइए कि भाई पेमेंट हो चुकी है और फिर website डाउन क्यों हो रही है, और उस प्रॉब्लम को सॉल्व कराइए। सर्वर इश्यूज हमेशा या तो होस्टिंग की तरफ से होते हैं या फिर आपने या आपके वेब डिजाइनर ने कहीं website किसी तरीके से गलती से डाउन कर रखी है। कुल मिलाकर website को लाइव करिए, इशू अपने आप सॉर्ट आउट हो जाएगा। सर्वर कोड्स के ऊपर हमारा एक डिटेल्ड वीडियो है, देखिए, एंजॉय करिए और नॉलेज बढ़ाइए। नंबर पांच, submitted URL blocked by robots dot T X T. जैसा नाम वैसा काम। इसका मतलब है कि आपने रोबोट्स डॉट टी एक्स टी से अपने उस पेज को ब्लॉक कर रखा है जिसको आप इंडेक्स करना चाहते हैं। मैंने भी कुछ देर पहले एग्जांपल में क्या कहा था कि अगर आप पहाड़ा लिख के बच्चे को देंगे नहीं तो वो पढ़ भी नहीं पाएगा और उसे याद भी नहीं कर पाएगा। सो, अगर आपने robots dot T X T file को एडिट करके अपने पेज को डिसअलाउ कर रखा है तो वो आ, अपने आप क्रॉल नहीं हो पाएगा और इंडेक्स भी नहीं हो पाएगा। सो, आप अपनी robots dot T X T file को एडिट करिए, पेज को डिसअलाउ से हटाकर अलाउ कैटेगरी में लाइए एंड डन। ऑलमोस्ट हर महीने 15 से 20 ईमेल्स ऐसी मिलती हैं मुझे जिनमें गलत robots dot T X T file की वजह से लोग अपना ट्रैफिक गंवा रहे होते हैं और अधिकतर केसेस में वो कोई मासूम चैनल फॉलो करके robots dot T X T file को एडिट कर रहे होते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं और मासूमों को नहीं जानते हैं तो इस प्लेलिस्ट को देख सकते हैं हेडफोन लगाकर।
और अगर आप जानते हैं कि मासूम क्या होते हैं, क्या चीज़ होती है, तो robots dot T X T पर हमारे इस वीडियो को देखिए, most of the problem solve हो जाएंगी। नंबर छह, submitted URL mark no index. ये भी पिछले पॉइंट जैसा ही है। जब आप किसी पेज को नो इंडेक्स मार्क कर देते हैं तो वो इंडेक्स नहीं होता है, सिंपल। इसे सॉल्व करने का तरीका ही बड़ा सिंपल है, आप पेज से नो इंडेक्स टैग को हटा दीजिए, ये इशू सॉल्व हो जाएगा। नो इंडेक्स समेत बाकी और इंपॉर्टेंट टैग्स के बारे में, रोबोट टैग्स के बारे में हमने बात की है इस वीडियो में, बहुत डिटेल से आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। नंबर सात है soft 404। अगर आपका पेज soft 404 कैटेगरी में आता है तो भी Google उसे इंडेक्स नहीं करेगा। soft 404 एरर के कई सारे रीजन होते हैं। अगर आपके पेज में कोई भी कंटेंट नहीं है, सिर्फ हेडर फुटर है या प्लेस होल्डर टेक्स्ट है या डमी टेक्स्ट है या फिर बहुत ही मामूली सा टेक्स्ट है, तो Google के हिसाब से ये पेज नहीं होना चाहिए, 404 कोड रिटर्न होना चाहिए, लेकिन पेज 200 कोड दे रहा है, यानी कि ओके, सब चंगा सी। ऐसी सिचुएशन में Google इस पेज को soft 404 मानेगा और इंडेक्स नहीं करेगा। कई बार redirected pages soft 404 issue को क्रिएट करते हैं। अगर आप एक लिंक को कई लिंक से रीडायरेक्ट कर रहे हैं तो ये इशू आ सकता है, इसलिए हमेशा मेक श्योर कि रीडायरेक्शन सिर्फ दो लिंक्स के बीच में हो। समटाइम्स सीएमएस या जो भी website प्लेटफॉर्म आप यूज कर रहे हैं वो भी रीडायरेक्शन इश्यूज क्रिएट कर सकता है। सो soft 404 केसेस में आपको अपने डेवलपर्स के साथ भी डिस्कस करना चाहिए। नंबर आठ, canonical issues. Indexing के मामले में canonical issues कई सारे इश्यूज का एक झुंड है। अगर आपको कैनोनिकल का मतलब नहीं पता है तो आई हाईली रिकमेंड कि आप ये वीडियो पहले देखें, इससे सिंपलर एक्सप्लेनेशन कैनोनिकल का आपको नहीं मिलेगा। बट जिन लोगों ने देखा है लेकिन उनकी मेमोरी थोड़ी धुंधली हो रही है अभी, उसके लिए एक छोटा सा रिकैप कर देते हैं। सपोज आपकी website पर चार पेजेस हैं, ए, बी, सी और डी। इन चारों पेजेस में सेम या सिमिलर कंटेंट है और आप चाहते हैं कि इन चारों पेजेस में से Google बी को इंडेक्स करे, तो आप बी को ए, सी और डी पेज का कैनोनिकल अनाउंस करेंगे। साथ ही आपको बी पर भी इंस्ट्रक्शन देना होगा कि बी का कैनोनिकल बी है। इसका रीजन आपको डिटेल से इसी वीडियो में मिलेगा। Now canonical tag instruction नहीं होता है, मतलब कि आपने बता तो दिया Google को कि ए, बी, सी और डी में से बी को इंडेक्स करना है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि Google आपकी बात मान ले। वो ए को कैनोनिकल बना सकता है, सी को कैनोनिकल बना सकता है या डी को बना सकता है। सो अगर Google सी को कैनोनिकल मानता है तो फिर वो ए, बी और डी पेजेस को इंडेक्स नहीं करेगा। Now obviously ऐसा नहीं है कि Google का डिसीजन सही है, it's just that कि कहीं ना कहीं Google को मिक्स सिग्नल मिल रहे हैं और इसका solution भी है। नंबर एक, सबसे पहले तो चेक करिए कि सारे पेजेस ए, बी और सी और डी में कैनोनिकल टैग सिर्फ आपके फेवरेट बी पेज को ही डिक्लेयर किया गया है। ओके, यहाँ एग्जांपल में सिर्फ चार पेजेस हैं, लेकिन मे बी आपकी website में 20 पेजेस हों और आपको सारे पेजेस पर जाकर चेक करना पड़ेगा। नंबर दो, चेक करिए कि पेज बी या जिसे भी आप कैनोनिकल बना रहे हैं उस पर भी खुद उसी पेज को कैनोनिकल डिक्लेयर किया गया है या नहीं। नंबर तीन, चेक करिए कि आपकी website के इंटरनल लिंक्स में ए या सी या डी को लिंक ना किया गया हो, सिर्फ बी को ही लिंक किया गया हो, जिससे Google को मिक्स सिग्नल ना मिले। अगर Google कंफ्यूज हो जाएगा तो जो मर्जी में आएगा वही करेगा। नंबर चार है, अगर आपके पेजेस में से किसी भी पेज को कैनोनिकल नहीं बनाया गया है तो Google अगेन अपनी मर्जी से किसी एक पेज को कैनोनिकल मान लेगा और बाकी सारे पेजेस को इंडेक्स नहीं करेगा। सो कैनोनिकल को प्रॉपरली सेट करिए।
सो, कुल मिलाकर इन सारे पॉइंट्स का निचोड़, मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि अगर आप इंडेक्सिंग इश्यूज से अपनी website को बचाना चाहते हैं तो नंबर एक, मेक श्योर कि आपकी website को क्रॉल करने में कोई इशू ना हो Google को। नंबर दो, आपके पेज सही से रेंडर हो, उनका कंटेंट लोड होने पर अजीब ना हो जाए। नंबर तीन, आपका कंटेंट यूनिक, हाई क्वालिटी और यूजर की सर्च क्वेरी को आंसर करने वाला हो, मिसलीडिंग ना हो। नंबर चार, आपके पेज को अच्छी इंटरनल और एक्सटर्नल लिंक मिली हुई हो। और नंबर पांच, कैनोनिकल को सही से सेट करिए। Now I hope कि ये वीडियो आपके काम आएगा, पसंद आया होगा। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from amittiwari.net and I will see you next time. Take care.